Hello and welcome to the study circle. और आज हम बात करने वाले इस वीडियो में Bihar Police Constable परीक्षा 2023 में जो होने वाली है उसमें Bihar GS से जो सवाल पूछे जाएंगे उसके बारे में। तो Bihar GS में कहाँ से, Bihar GS के जो टॉपिक है उसमें कहाँ से सवाल पूछे जाते हैं और इसके सिलेबस क्या है और Bihar GS को हम कैसे पढ़ सकते हैं, कहाँ से पढ़ सकते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। तो शुरू करते हैं हम। सबसे पहले हम Bihar GS का सिलेबस देखेंगे हम कि Bihar GS का सिलेबस में क्या-क्या टॉपिक आता है, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम। सबसे पहले हम जो शुरू करेंगे Bihar GS के सिलेबस से ही शुरू करेंगे। देखते हैं बिहार जी के सिलेबस, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। इसमें सबसे पहले है बिहार, हम देखेंगे बिहार का सामान्य परिचय। ये सिर्फ मैं आपको सिलेबस बता रही हूँ, बाद में इसको हम विस्तार में देखेंगे। ओके, तो फर्स्ट है बिहार का सामान्य परिचय, यानी कि general intro sorry general introduction of Bihar. इसमें बिहार के जो नाम है, बिहार का जो क्षेत्रफल है, साथ ही बिहार की बिहार की, की राजधानी, बिहार के हाई कोर्ट, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। नेक्स्ट है बिहार का भौगोलिक परिचय या बिहार का भूगोल कह लें, और इसको इंग्लिश से कह, कहेंगे जो जियोग्राफिकल इंट्रोडक्शन ऑफ बिहार। तो इसमें ये देखेंगे कि बिहार की जो लोकेशन है वो कहाँ पर का पास है, यहाँ पे उच्चावच कैसी है, मिट्टी कैसी है, नदियाँ कौन सी वहाँ से निकल रही हैं, इसके बारे में इसमें जानेंगे। नेक्स्ट है बिहार का राजनीतिक परिचय, पॉलिटिकल इंट्रोडक्शन ऑफ बिहार। तो इसमें हम देखेंगे कि बिहार की जो शासन व्यवस्था है वो किस तरह की है, वहाँ पे विधानमंडल, विधानसभा जो होते हैं वो किस तरह से काम करते हैं और किस उनकी संरचना कैसी है, इन सभी चीज़ों के बारे में। इसी में आगे है बिहार का इतिहास। तो इस खंड में हम देखेंगे बिहार का प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और साथ ही आधुनिक भारत का इतिहास। ओके, नेक्स्ट है बिहार का भूगोल। तो इसमें वही ज्योग्राफी ऑफ बिहार है, मतलब जो बिहार के जो ज्योग्राफिकल जो भी इम्पोर्टेंस की चीज़ें हैं, जो महत्व की चीज़ें हैं, उन सभी चीज़ों को जानेंगे। नेक्स्ट है इसमें बिहार की अर्थव्यवस्था या इकॉनमी ऑफ बिहार। तो बिहार की जो इकॉनमी है, जो इसकी विशेषताएं हैं, लाइक यहाँ पे कृषि ज़्यादा होती है या फिर इंडस्ट्री वगैरह की क्या हालत है, इन सभी चीज़ों के बारे में बारे में जानेंगे। बिहार के जो लोग हैं वो किन कामों में लगे हुए हैं, अपनी आजीविका वो लोग किन चीज़ों से हासिल करते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे।
इसी में आगे है बिहार स्टैटिक जीके। ओके, तो इसमें है, पहले है बिहार में पर्यटन। हम लोग देखेंगे कि बिहार में पर्यटन की क्या स्थिति है, कौन-कौन से जगह हैं जो बिहार पर्यटन में आते हैं और इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। इसी में अगला है बिहार की महत्वपूर्ण योजनाएं। तो बिहार में जो भी इम्पोर्टेंट योजनाएं चल रही हैं उनके बारे में जानेंगे। नेक्स्ट है बिहार में कला एवं संस्कृति। तो बिहार में जो भी कला है, जो आर्ट है, जो कल्चर है, उसके बारे में जानेंगे। नेक्स्ट है महत्वपूर्ण व्यक्तित्व। तो जो भी बिहार के महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हुए हैं हैं उन सब की उन सभी के बारे में जानेंगे। नेक्स्ट है प्रसिद्ध महोत्सव। तो बिहार में जो भी महोत्सव है, जो फेमस है, उनके बारे में जानेंगे। ओके, तो ये था हमारा Bihar GS का सिलेबस। यहाँ पे हमारा Bihar GS complete, Bihar GS का जो सिलेबस है वो कंप्लीट होता है। और जो Bihar GS का सिलेबस में हमने सबसे पहले बताया था आपको बिहार का, का सामान्य परिचय, तो अब हम उसके बारे में बात करते हैं। और इस वीडियो में हम सिर्फ बिहार के सामान्य परिचय को ही कवर करेंगे, बाकी दूसरे वीडियो जो आएंगे पार्ट में, जैसे ये फर्स्ट पार्ट हो जाएगा तो सेकेंड, थर्ड, फोर्थ पार्ट करके हम अलग-अलग टॉपिक को कवर करेंगे। इस टॉपिक, इस वाले वीडियो में हम बिहार का सामान्य परिचय या जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ बिहार को कवर करेंगे। तो बने रहिएगा और ये आपके एग्ज़ाम में बहुत हेल्प करने वाला है, क्योंकि हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें इसमें शामिल करने की कोशिश करेंगे और बहुत ही इजी लैंग्वेज में, जो बहुत ही जो समझने वाला लैंग्वेज होता है ना, इजी लैंग्वेज, उसमें हम आपको बताएंगे। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं बिहार का सामान्य परिचय। तो इसमें सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे बिहार के नाम से कि बिहार का नाम बिहार ही क्यों पड़ा। ठीक है, ऐसा माना जाता है कि बिहार में बौद्ध विहारों की संख्या बहुत ज़्यादा हुआ करती थी या अभी भी हैं, इसके वजह से बिहार का नाम बिहार पड़ा। ठीक है, जैसा कि हम जानते हैं, सभी जानते हैं हम लोग कि बौद्ध धर्म जो है, बौद्ध धर्म का जन्म बिहार में हुआ। ओके, तो वहाँ पास बौद्ध मठों की संख्या बहुत ज़्यादा हो गई थी और बौद्ध मठों को पाली भाषा में विहार कहा जाता है। तो बिहार जो एरिया है वहाँ विहारों की संख्या अधिक होने के कारण उसको बिहार कहा जाने लगा। विहारों के कारण ही बिहार कहा जाने लगा और बिहार जो है वो विहार शब्द का अपभ्रंश है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
जैसा कि आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे कि विहार जो है वो बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान को कहा जाता है, यानी कि जो बौद्ध मठ होते हैं जिसमें बौद्ध भिक्षु लोग रहते हैं उसको विहार कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं और आगे है बिहार की स्थापना। तो बिहार की स्थापना कब हुई? और अक्सर न्यूज़ में देखते होंगे आप लोग कि 22 मार्च को हम लोग बिहार स्थापना दिवस मनाते हैं। तो बिहार की स्थापना 22 मार्च 1912 को की गई थी, ठीक है। इससे पहले बिहार, मतलब 22 मार्च 1912 से पहले बिहार नाम से कोई राज्य एग्जिस्ट नहीं करता था, ठीक है। उससे पहले बिहार बंगाल प्रांत का हिस्सा हुआ करता था, ठीक है। सबसे पहले बिहार राज्य जो है 22 मार्च 1912 को अस्तित्व में आया था। बाकी उस एरिया को किसी और नाम से जानते रहे होंगे, लाइक बिहार, बिहार जैसा कि मैंने बोला, लेकिन कोई ऑफिशियल स्टेट नहीं था। ऑफिशियल स्टेट सबसे पहले 22 मार्च 1912 को ही बना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है इसी में हमारा बिहार की, नहीं, बिहार की स्थापना से ही है, इसमें आगे है। हाँ तो बच्चों, जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि बिहार की स्थापना से पहले बिहार जैसा राज्य कोई था नहीं, ठीक है। तो बिहार बनने की जो, बिहार की स्थापना होने की जो प्रक्रिया रही है वो उसको अब हम जानते हैं। तो सबसे पहले बारह दिसंबर 1911 को बिहार बिहार को बंगाल से अलग करने के लिए दिल्ली में एक दरबार लगी थी जिसमें इसकी घोषणा की गई थी। सबसे पहले घोषणा की गई थी 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार में कि बिहार को हम बंगाल से पृथक करेंगे और एक अलग राज्य बनाएंगे। इसी में आगे होता है कि 22 मार्च 1912 को बिहार एवं उड़ीसा, बिहार उस वक्त का अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार, झारखंड और उड़ीसा, ठीक है, तीन जो अभी तीन स्टेट है तब वो एक ही रहा था और बिहार नाम से जाना जाता था। इनको बंगाल से अलग करने के लिए उस 22 मार्च 1912 को एक विधिवत घोषणा जारी की गई जाती है उस वक्त के सरकार के द्वारा, ठीक है। इसी में आगे है बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होकर बिहार एवं उड़ीसा, जो अभी की उड़ीसा है, संयुक्त रूप से एक प्रांत के रूप में 1 अप्रैल 1912 को अस्तित्व में आया। तो आप देखेंगे, देख रहे हैं इसमें कि बिहार की स्थापना की जो प्रक्रिया है वो किस तरह से चलती है। सबसे पहले 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार में ये निर्णय लिया जाता है, घोषणा की जाती है कि हम बिहार राज्य, बिहार नाम से एक राज्य बनाएंगे जिसको हम बंगाल से अलग करके बनाएंगे, ठीक है। इसी में अगला चरण ये आता है कि 22 मार्च 1912 को ये घोषणा जो है विधिवत जारी की जाती है और जो अंतिम फेज़ होता है उसमें ये होता है कि बंगाल प्रेसिडेंसी से जो वर्तमान बिहार, झारखंड और उड़ीसा, ये पूरे पार्ट को बंगाल से अलग करके एक नए राज्य का गठन किया जाता है। और फाइनली एक अप्रैल 1912 को एक नया राज्य अस्तित्व में आता है, जो जिसको हम बिहार के नाम से जानते हैं। और बाद में उस टाइम जो बिहार बना था, बाद में उससे फिर उड़ीसा अलग हो गया, फिर झारखंड अलग हो गया और बिहार जो अभी वर्तमान में है उस स्वरूप में आया। इसी में हम आगे जानेंगे कि ये प्रक्रिया और कैसे आगे बढ़ा। ठीक है, इसी में आगे है कि 28 मार्च 1936 को बिहार के लिए पृथक विधान परिषद के गठन का आदेश पारित किया गया। ठीक है, क्योंकि एक राज्य बन गया है तो उसके लिए विधान परिषद होना आवश्यक है, तभी तो उस राज्य की जो सरकार है वो चल पाएगी। इसी के तहत 28 मार्च 1936 को बिहार के लिए पृथक विधान परिषद का गठन करने के लिए आदेश पारित हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है इसी में एक अप्रैल 1936 को बिहार एवं उड़ीसा दोनों अलग अलग राज्य के रूप में अस्तित्व में आए। ठीक है, इससे पहले हमने जाना कि एक अप्रैल 1912 को उड़ीसा और बिहार मिलकर राज्य बना था। उसी में आगे ये होता है कि एक अप्रैल 1936 तक, यानी कि जब 1936 आता है उसके एक अप्रैल को बिहार और उड़ीसा दो अलग राज्य बन जाते हैं। इसी में फिर आगे ये होता है कि 25 अप्रैल सन 2000 को पृथक राज्य झारखंड के गठन के लिए बिहार राज्य बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को स्वीकृति प्रदान की जाती है। यानी कि 25 अप्रैल सन 2000 को बिहार से झारखंड राज्य को अलग करने के लिए, यानी कि झारखंड नाम से एक अलग राज्य बनाने के लिए बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक लाया गया था। और इसी के तहत 2 अगस्त सन 2000 को लोकसभा में और 11 अगस्त को 11 अगस्त सन 2000 को राज्यसभा में ने बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को पारित किया। तो सबसे पहले जो प्रस्ताव आया 25 अप्रैल सन 2000 को, उसी के में 2 अगस्त को लोकसभा ने अपना इसको इसको पारित कर दिया, लोकसभा से पारित कर दिया गया और 11 अगस्त को राज्यसभा से पारित कर दिया गया। ठीक है, और नेक्स्ट इसमें होता है कि 25 अगस्त सन 2000 को विधेयक पर राष्ट्रपति जो थे उस समय के डॉक्टर के आर नारायण की मंजूरी के साथ बिहार राज्य दो हिस्सों में विभाजित हो गया। ओके, यहाँ तक क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। 15 नवंबर और इसी के थ्रू जो प्रक्रिया चल रही है उसी के थ्रू 15 नवंबर सन 2000 को झारखंड एक नए राज्य के रूप में अस्तित्व में आया। तो इस तरह से आप देखेंगे कि बिहार की जो स्थापना होती है वो किस तरह से कई प्रक्रिया में, कई चरण में हुए हैं। सबसे पहले तो बिहार 22 मार्च 1912 को इसकी घोषणा जो है विधिवत जारी की जाती है और तब ये बिहार, झारखंड और उड़ीसा बंगाल से अलग होते हैं। फिर उसके बाद बिहार से उड़ीसा प्रांत अलग हो जाता है और फिर उसके बाद बिहार से झारखंड अलग हो जाता है और फाइनली जो हम अभी हमारा बिहार है वर्तमान में जो हम देखते हैं उस स्वरूप में आया। यहाँ तक क्लियर है बिहार की स्थापना हमारा कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है हमारा बिहार की राजधानी। तो बिहार की राजधानी आपको पता ही होगा, ये बहुत कॉमन सा कॉमन बात है। बिहार की राजधानी पटना है। आप मैप में इसकी आप मैप में इसको देख लेना, ठीक है, पटना की लोकेशन। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है बिहार उच्च न्यायालय। तो बिहार की जो हाई कोर्ट है वो कहाँ है अवस्थित है? बिहार की हाई कोर्ट वो भी पटना में ही अवस्थित है, क्योंकि पटना राजधानी है राज्य की। और अगर बिहार के उच्च न्यायालय यानी बिहार की जो हाई कोर्ट है उसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना जो है एक दिसंबर 1913 को हुआ था। और इसके उद्घाटन की बात करें तो 3 फरवरी 1916 को उस समय के जो लॉर्ड हार्डिंग जो गवर्नर थे उनके द्वारा किया गया था। ओके, और वर्तमान में अगर पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की बात करें यानी कि जो पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वो विनोद चंद्रन हैं और इन्होंने 29 मार्च 2023 को शपथ ली थी और ये 26 अप्रैल 2025 तक अपने पद पर बने रहेंगे, यानी कि ये सीजे मुख्य न्यायाधीश पटना हाई कोर्ट के बने रहेंगे। और अगर हम बात करें कि संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के हाई कोर्ट की स्थापना की बात की गई है तो ये है अनुच्छेद 214। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हो सकता है एग्जाम में ऐसा पूछा जा सकता है कि बिहार की जो बिहार की या फिर किसी भी स्टेट की जो हाई कोर्ट की स्थापना की जाती है वो किस आर्टिकल से संबंधित है, तो आपको याद रखना है ये 214 है। और एक सौ सॉरी एक सौ चौबीस जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट के लिए है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। अनुच्छेद 214 हाई कोर्ट के लिए है और 124 सुप्रीम कोर्ट के लिए है। नेक्स्ट है, अब हम बात कर लेते हैं बिहार का जो क्षेत्रफल है यानी कि जो एरिया है बिहार का उसके बारे में। और भारत के जो भी स्टेट है, जितने भी स्टेट हैं उनके कंपैरिजन में बिहार का जो क्षेत्रफल है वो कितना है वो भी देख लेते हैं, और उनका जो क्रम है, जो सीरियल नंबर है वो कितना है, इसके बारे में भी जानते हैं। भारत का बारहवां सबसे बड़ा राज्य है, ओके, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन पश्चात होने के बाद, क्योंकि अब क्या हुआ है कि जब से 370 हटा है तब से जम्मू कश्मीर अलग हो गया है, लद्दाख अलग हो गया है। तो पहले वो बड़ा स्टेट हुआ करता था, अब वो दो टुकड़ों में हो गया है, तो उसके बाद वो जम्मू कश्मीर थोड़ा छोटा हो गया है।
इसी में आगे है वो, लेकिन ये जो है ना भारत का बारहवां राज्य सबसे बड़ा राज्य है, तो ये सिर्फ राज्यों के बारे में बात की गई है। वहीं अगर हम राज्यों में केंद्र शासित प्रदेश भी मिला लें तो इसका क्रम जो है वो तेरहवां हो जाता है, क्योंकि जो लद्दाख वाला पार्ट है, आप भारत का मैप देखेंगे तो आप ध्यान देंगे, जो लद्दाख वाला पार्ट है उसका क्षेत्र उसका क्षेत्रफल बिहार के क्षेत्रफल से बड़ा है। ओके, यहाँ तक क्लियर है। आगे हम बढ़ते हैं और बिहार की जनसंख्या की बात कर लेते हैं। तो बिहार की जनसंख्या जो है, जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का जो स्थान है वो तीसरा है 2011 की जनगणना के हिसाब से। ओके, और क्योंकि जनगणना हर दस साल में होती है, लेकिन अभी कोविड के वजह से नहीं हो पाया है, तो हम लोग को 2011 की जनगणना के ही हिसाब से काम चलाना पड़ेगा। और एग्ज़ाम में भी अगर आता है कि बिहार की जनसंख्या बताइए कितनी है, या तो आपको यही बताना है कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत में जो बिहार का स्थान है वो तीसरा है। उसी तरह अब हम बात कर लेते हैं राजकीय भाषा की। तो बिहार में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो बिहार में सबसे ज़्यादा हिंदी भाषा बोली जाती है और बिहार की राजकीय भाषा हिंदी है। और बिहार की अगर द्वितीय राजकीय भाषा की हम बात करें तो ये उर्दू है। मतलब हिंदी राजकीय भाषा है और द्वितीय भाषा की अगर हम बात करें, द्वितीय राजकीय भाषा की, तो ये उर्दू है। क्लियर। अब हम बात कर लेते हैं बिहार की भौगोलिक परिदृश्य के बारे में। माफ़ कीजिएगा, हम भौगोलिक परिदृश्य पढ़ने से पहले राजकीय प्रतीक और राजकीय चिन्ह के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो राजकीय अगर राजकीय प्रतीक की अगर बात करें तो ये है राजकीय वृक्ष पीपल है, राजकीय पशु सॉरी राजकीय पशु बैल है और राजकीय पुष्प गेंदा है। राजकीय पशु जो है वो बैल सन 2013 में किया गया है, इससे पहले रीछ था। ओके, राजकीय पक्षी की अगर बात करें तो ये गौरैया यानी कि स्पैरो है, पहले नीलकंठ या नक्ता था। और राजकीय मछली की बात करें तो राजकीय मछली मांगूर है। इसी तरह अगला टॉपिक है हमारा राजकीय चिन्ह। तो राजकीय चिन्ह जो है वो बोधि वृक्ष है, वही बोधि वृक्ष जिसके नीचे भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और जो राजकीय चिन्ह है उसमें आप देखेंगे कि पीपल का वृक्ष तो है और उसके दोनों साइड दो स्वास्तिक के चिन्ह बने हुए हैं। ओके, अब हम देखते हैं भौगोलिक परिदृश्य। तो बिहार की अगर हम भौगोलिक परिदृश्य की बात करें तो इसका अक्षांशीय विस्तार जो है, सबसे पहले हम देखते हैं अक्षांशीय विस्तार।
चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकेंड से सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह सेकेंड उत्तरी अक्षांश में है। वहीं अगर देशांतरीय विस्तार की बात करें तो ये तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड है से अट्ठासी डिग्री सत्रह मिनट चालीस सेकेंड पूर्वी देशांतर में है। और अगर हम बिहार के क्षेत्रफल की बात करें या टोटल एरिया जो है बिहार की, उसकी बात करें कि कितने क्षेत्रफल में कितना, कितने दूर में फैला हुआ है, कितना दूर में विस्तार है बिहार का, तो ये है चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ओके, और अगर हम लंबाई की बात करें कि बिहार की लंबाई उत्तर से दक्षिण तक कितना है, तो ये है तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर। और अगर चौड़ाई की बात करें यानी कि पूरब से पश्चिम बिहार की चौड़ाई कितनी है, तो ये है आठ सौ तिरालीस किलोमीटर, यानी कि जो लंबाई है बिहार की वो कम है और चौड़ाई ज़्यादा है। इसी में आगे है शहरी क्षेत्रफल, यानी कि बिहार में ऐसे क्षेत्रफल जहाँ पे शहर बसे हुए हैं, ऐसे एरियाज़, उनके बारे में देखते हैं। ये है टोटल एक हज़ार पंचानवे पॉइंट फोर नाइन सॉरी चार नौ किलोमीटर वर्ग किलोमीटर। इसी तरह अगर ग्रामीण क्षेत्रफल की बात करें कि बिहार में कितने एरिया में गांव बसे हुए हैं, तो ये है बिरानवे हज़ार दो सौ सत्तावन पॉइंट पाँच एक वर्ग किलोमीटर। इसी तरह अगर हम बात करें कि बिहार की जो ऊंचाई है, है ना, वो कितनी है, तो ये समुद्र तल से एक सौ तिहत्तर फीट ऊंची है। और सामान्य वर्षण की बात करें कि बिहार में एवरेज बारिश कितनी होती है, तो ये है हज़ार मिलीमीटर से पंद्रह सौ मिलीमीटर। और नेक्स्ट है औसत वर्षा दिवस, यानी कि बिहार में एक साल में कितने दिनों तक बारिश होती है, ये है बावन पॉइंट पाँच दिन एक वर्ष में कुल, यानी कि बिहार में हर साल एवरेज बावन दिन, बावन पॉइंट पाँच दिन बारिश होती ही है। इसी के बाद नेक्स्ट टॉपिक है अवस्थिति, यानी कि बिहार की अवस्थिति कहाँ पे है। तो बिहार की अवस्थिति जो है भारत के पूर्वी भाग में। अगर भारत का आप मैप देखेंगे और देखेंगे उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम अगर में आप बांटेंगे तो देखेंगे कि बिहार की जो अवस्थिति है वो पूर्वी भाग में है। और बिहार जो है वो एक भू आवेष्टित भू आवेष्टित राज्य है, यानी कि एक लैंड लॉक्ड स्टेट है। ऐसा इसलिए है क्योंकि बिहार का जो सीमा है, बिहार राज्य की जो सीमा है वो किसी समुद्र से नहीं लगती, कोई वाटर बॉडी से, ओशन बॉडी से नहीं लगती है, और ये चारों तरफ से अलग-अलग राज्यों से घिरा हुआ है। ठीक है, इसी में आगे है या उत्तर में नेपाल से। अगर हम बिहार की बॉर्डर की बात करें कि ये किन राज्यों से या देश से इन इसकी ये अपनी बॉर्डर या सीमा साझा करती है, तो ये है उत्तर में नेपाल देश से। आप मैप में देखेंगे उत्तर में नेपाल से लगा हुआ है, दक्षिण में झारखंड से, वहीं पूर्व में झारखंड एवं पश्चिम में पश्चिम बंगाल से। पूर्व में, दक्षिण में तो झारखंड से लगा हुआ है ही, वहीं जो पूर्वी भाग है बिहार का वो भी झारखंड से लगा हुआ है। और जो पूरब का जो उत्तर पूर्वी वाला भाग है, मिडल से लेके उत्तर पूर्व वाला भाग, वो पश्चिम बंगाल से लगा हुआ है। और जो पश्चिमी भाग है बिहार का वो उत्तर प्रदेश से लगा हुआ है। और बिहार नेपाल की जो सीमा की अगर बात करें कि दोनों के बीच जो सीमा सीमा साझा करते हैं ये, तो उसकी लंबाई कितनी है? उसकी लंबाई सात सौ उनतीस किलोमीटर है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम राज्य की सीमा। तो राज्य की सीमा से लगे जो राज्य हैं उसके बारे में हमने देखा, उसमें अब और अच्छे से देखते हैं कि जो पश्चिम बंगाल है वो पूर्व से लगा हुआ है, उत्तर प्रदेश जो है वो पश्चिम से लगा हुआ है बिहार के पश्चिम से, और वहीं झारखंड जो है वो दक्षिण से लगा हुआ है। और अगर हम बात करें कि बिहार के सीमा से जो कोई देश लगा हुआ है उसके बारे में, तो ये नेपाल है और ये बिहार के उत्तर से, उत्तरी सीमा जो है बिहार के उससे लगा हुआ है। और अगर हम बात करें कि कुल भौगोलिक क्षेत्रफल, ठीक है, भारत की जो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है, आप मैप में देखेंगे कि इतना बड़ा सा भारत है हमारा, ठीक है, उसका क्षेत्रफल अगर हम देखें तो वो भी बहुत काफ़ी ज़्यादा है। और उसमें अगर बिहार का अंश निकालें कि बिहार टोटल भारत में बिहार का अंश क्या है क्षेत्रफल की, तो ये है दो पॉइंट आठ छः प्रतिशत। ओके, नेक्स्ट है नेपा, नेपाल की सीमा से लगे ज़िले, वो ज़िले जो नेपाल के सीमा से लगे हुए हैं, इंटरनेशनल बाउंड्री बॉर्डर से लगे हुए हैं, वो कौन से हैं? तो ये है पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। इसी तरह अगर हम देखें कि उत्तर प्रदेश जो कि बिहार के पश्चिम से लगा हुआ है, उससे कौन-कौन से ज़िले लगे हुए हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, इनसे सवाल पूछे जाते हैं और इनको बहुत अच्छे से पढ़िएगा और ध्यान याद रखिएगा। ये है रोहतास, उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे जो ज़िले हैं टोटल आठ हैं, और ये है रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, सारण, सिवान, गोपालगंज और पश्चिमी चंपारण। इसी तरह जो पश्चिम बंगाल की सीमा से लगे हुए जो ज़िले हैं ये कुल तीन हैं और इन ज़िलों के नाम हैं किशनगंज, पूर्णिया तथा कटिहार। और नेक्स्ट है झारखंड की सीमा से जो लगे हुए ज़िले हैं बिहार के, वो भी वो आठ हैं और उनके नाम हैं भागलपुर, बांका, जमुई, नवादा, गया, औरंगाबाद, रोहतास और कटिहार।
नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है बिहार की राजधानी पटना। अब जब राजधानी है तो वो जाहिर सी बात है कि बहुत इंपॉर्टेंट की चीज़ है, जो भी सरकार के कामकाज होते हैं वहीं होते हैं। हाई कोर्ट वहाँ है पटना में, विधान सभा विधानमंडल जो है हमारा वो भी पटना में ही है। तो देखते हैं बिहार की राजधानी पटना से जो ज़िले लगे हुए हैं वो कितने हैं। ये टोटल नौ हैं और इनके नाम हैं अरवल, जहानाबाद, नालंदा, लखीसराय, बेगूसराय, समस्तीपुर, वैशाली, सारण, भोजपुर। और अब देखते हैं आगे, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा ज़िला कौन है। बिहार के जो तमाम ज़िले हैं, कुल अड़तीस ज़िलों में सबसे बड़ा ज़िला कौन सा है, तो ये है पश्चिमी चंपारण। उसी तरह जो बिहार का जो सबसे छोटा ज़िला है क्षेत्रफल की दृष्टि से एरिया वाइज है ना, वो है शिवहर। और सबसे उत्तरी ज़िला की बात करें कि बिहार की जो सबसे उत्तरी ज़िला कौन सी है, तो ये है पश्चिमी चंपारण। और अगर हमने उत्तरी ज़िले की बात की है तो दक्षिणी ज़िले की भी बात करेंगे, तो जो दक्षिणी ज़िला है बिहार का सबसे, वो गया है। और याद रखिएगा जब भी आप सीमा पढ़ें, है ना, स्टेट बॉर्डर्स पढ़ें, तो आप मैप लेके पढ़िएगा, अच्छे से पढ़िएगा ताकि वो आपको अच्छे से याद रहे, ज़्यादा टाइम तक आप उसको याद रख पाएँ। इसी में आगे है, अगर सबसे पश्चिमी ज़िले की बात करें, बिहार के सबसे पश्चिमी ज़िला है कैमूर और जो सबसे पूर्वी ज़िला है वो किशनगंज है। और राज्य की जलवायु की अगर बात करें कि बिहार की जलवायु कैसी है, क्लाइमेट कैसी है, वहाँ पे ठंड ज़्यादा पड़ती है या गर्मी ज़्यादा पड़ती है या मानसून ज़्यादा पड़ती है, लाइक वर्षा ज़्यादा होती है, वहाँ की जो बिहार की जो जलवायु है, क्लाइमेट, वो मानसूनी है, यानी कि वहाँ पे तीन महीने बारिश होती है, तीन महीने गर्मी होती है, तीन महीने सर, सर्दी होती है और तीन महीने जो मौसम रहता है वो थोड़ा सा मॉडरेट रहता है, उस टाइप का मौसम है, जैसे इंडिया की जो मौसम है उस तरह से है। और अगर सामान्य वर्षा की बात करें तो ये है बारह सौ पाँच मिलीमीटर। और अब हम देखते हैं कि जो कौन वो कौन सा ज़िला है जहाँ पे वर्षा सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है, सर्वाधिक वर्षा वाला ज़िला कौन सा है, तो ये है किशनगंज। और अब इसका अपोजिट देखते हैं कि न्यूनतम वर्षा वाले ज़िले कौन से हैं। इसमें कई सारे ज़िले हैं जिसमें है कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद तथा गया। तो ये चार ज़िले हैं जिनमें न्यूनतम वर्षा होती है। बिहार में जो एवरेज बारिश होती है वहाँ सबसे कम बारिश वहीं होती है। और अगर हम सबसे गर्म स्थान की बात करें कि बिहार में ऐसा कौन सी कौन सा जगह है जो सबसे गर्म रहता है, तो ये है गया। तो यहाँ पर यहाँ पर हमारा राज्य की सीमा कंप्लीट होता है। और नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा राज्य की जनसंख्या। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये भी पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है। तो बिहार राज्य की कुल जनसंख्या जो है वो दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन है। और अगर हम देश में कंपेयर करें कि जो पूरे भारत में अलग अलग राज्यों में जो लोग रहते हैं या फिर जितनी जनसंख्या है उसके हिसाब से अगर हम कंपेयर करें तो बिहार राज्य जो है वो तीसरे नंबर पर आता है। यानी कि अलग अलग स्टेट्स में जो भी जनसंख्या है उस हिसाब से बिहार में जो जनसंख्या है उस हिसाब से बिहार भारत में तीसरे स्थान पर आता है। और अगर हम सबसे ज़्यादा जनसंख्या की बात करें जो नंबर वन पर है जनसंख्या के मामले में, तो वो यूपी है और दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र है और तीसरे नंबर पर हमारा बिहार आता है। इसी में आगे है राज्य की कुल जनसंख्या में पुरुष, यानी कि हमने देखा कि टोटल राज्य की जो आबादी है, जनसंख्या है दस करोड़ है, है ना, दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन है। इसमें पुरुषों की संख्या कितनी है? ओके, तो पुरुषों की संख्या जो है वो पाँच करोड़ बयालीस लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ संतावन है। उसी तरह राज्य की कुल जनसंख्या में अगर हम महिलाओं की जनसंख्या की बात करें तो ये है चार करोड़ अंठानवे लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पंचानवे। और भारत की जनसंख्या में, भारत की जो कुल जनसंख्या में प्रतिशत अंश है, यानी कि भारत की टोटल जनसंख्या जो भी है अभी, उसमें बिहार की जनसंख्या कितनी है या कितना कंट्रीब्यूट करती है, वो है आठ पॉइंट छः ज़ीरो छः शून्य प्रतिशत, ठीक है, आठ पॉइंट छः शून्य प्रतिशत। और अगर हम बात करें कुल जनसंख्या की दृष्टि से देश में स्थान क्या है, हमने पहले भी इसके बारे में बात की है, तो जैसा कि मैंने पहले बताया तीसरा स्थान है, पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है और दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है। इसी में आगे है जनसंख्या में दशकीय वृद्धि, यानी कि जनसंख्या की जो दशकीय वृद्धि होती है वो बिहार में कितना है, तो सन 2001 से दो हज़ार ग्यारह, जैसा कि मैंने बताया कि 2021 में जो जनगणना होने वाली थी वो नहीं हो पाई कोविड की वजह से, तो दो हज़ार दस, सॉरी, दो हज़ार एक और 2011 के बीच का जो डेटा है उसके हिसाब से पच्चीस पॉइंट चार दो प्रतिशत बिहार की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि है। यानी कि अगर क्रम में बात करें कि क्रम कौन सा है इसका, एक दो तीन चार पाँच, तो उस हिसाब से देश में छठा स्थान है। ठीक, आगे देखते हैं जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी कि ऐसे निकाला जाता है कि कोई एरिया है वहाँ कितनी जनसंख्या रहती है। ठीक, तो बिहार की अगर जनसंख्या घनत्व देखें प्रति व्यक्ति, सॉरी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर कितनी लो, कितने लोग रहते हैं बिहार में, तो ये है ग्यारह सौ छः और देश में पहला स्थान है। यानी कि बिहार की जो जनसंख्या घनत्व है, यानी आबादी जो है वो बहुत घनी है बिहार में, और ये देश में पहले स्थान पर आता है। इसी तरह सर्वाधिक जनसंख्या वाला ज़िला कौन सा है बिहार की, सब, वो ज़िला कौन सा है जिसमें सबसे अधिक जनसंख्या रहती है, तो ये पटना है।
और ये टोटल है अंठावन लाख अड़तीस हज़ार चार सौ छत्तीस। इसी में आगे बात करें तो हमने सर्वाधिक जनसंख्या देखा, अब देखते हैं न्यूनतम जनसंख्या। तो न्यूनतम जनसंख्या वाला ज़िला कौन सा कौन सा है? तो शेखपुरा जो ज़िला है बिहार का, उसमें सबसे कम जनसंख्या घनत्व है या जनसंख्या है। और टोटल अगर जनसंख्या की बात करें तो ये है छः लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ बयालीस। इसी तरह सर्वाधिक जनसंख्या दशकी वृद्धि दर वाला ज़िला कौन सा है, यानी कि वो, वो कौन सा ज़िला है जहां दस साल में सबसे ज़्यादा दशकी वृद्धि देखी गई है जनसंख्या के मामले में, तो ये मधेपुरा है। और अगर प्रतिशत की बात करें तो ये इकतीस पॉइंट एक दो प्रतिशत है। इसी में आगे है न्यूनतम जनसंख्या दशकी वृद्धि वाला ज़िला कौन सा है, तो ये गोपालगंज है, यानी कि जो बिहार का गोपालगंज ज़िला है वहाँ पे दश जनसंख्या की जो दशकी वृद्धि होती है वो सबसे कम है। और अगर प्रतिशत में बात करें तो उन्नीस पॉइंट शून्य दो प्रतिशत है। और सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला ज़िला की अगर हम बात करें कि ऐसा कौन सा ज़िला है जहाँ पे जनसंख्या की बसाहट जो है बहुत घनी है, तो ये है शिवहर। और यहाँ पे प्रति वर्ग किलोमीटर जो जन जनसंख्या घनत्व है वो है अठारह सौ अस्सी। और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला ज़िला की अगर हम बात करें तो ये कैमूर है। और यहाँ पर प्रति वर्ग किलोमीटर जो व्यक्ति है वो चार सौ अट्ठासी है मात्र। और वहीं साक्षरता दर की बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार तो लगभग बिहार में साक्षरता दर इकसठ पॉइंट आठ शून्य प्रतिशत है। और पुरुष साक्षरता दर की बात करें तो इकहत्तर पॉइंट दो शून्य प्रतिशत है। और महिला साक्षरता दर की बात करें तो ये इक्यावन पॉइंट पाँच शून्य प्रतिशत है। इसी में नेक्स्ट है सर्वाधिक साक्षरता दर वाला ज़िला, यानी कि कौन सा ऐसा ज़िला है जिसमें साक्षरता दर सबसे अधिक है बिहार में अदर ज़िलों के मुकाबले, तो ये है रोहतास। और यहाँ पर साक्षरता दर की जो प्रतिशत है वो तिहत्तर पॉइंट तीन सात प्रतिशत है। ओके, और न्यूनतम साक्षरता दर वाला ज़िला की अगर हम बात करें तो ये पूर्णिया है, यानी कि जो पूर्णिया ज़िला है वहाँ पर साक्षरता दर न्यूनतम यानी कि सबसे कम स्टेट में पाया जाता है। और यहाँ प्रतिशत देख लें अगर तो प्रतिशत है इक्यावन पॉइंट शून्य आठ प्रतिशत। ठीक है, इसी तरह सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला ज़िला की बात करें कि वो कौन सा ज़िला है जहाँ पे पुरुष सबसे ज़्यादा साक्षर हैं, तो ये है रोहतास। और प्रतिशत की देखें तो प्रतिशत बयासी पॉइंट आठ आठ प्रतिशत पुरुष साक्षरता दर है वहाँ पे। और न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर की अगर हम बात करें कि कौन किस ज़िले में न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर है तो ये पूर्णिया है। और यहाँ पर उनसठ पॉइंट शून्य छः प्रतिशत पुरुष साक्षरता दर पाई जाती है।
इसी में आगे है कि सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाला ज़िला कौन है, ये ये भी रोहतास ही है। और यहाँ पर महिलाओं की जो साक्षरता दर है वो बासठ पॉइंट नौ सात प्रतिशत है। और न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला ज़िला की अगर हम बात करें तो ये सहरसा है। तो सहरसा ज़िले में महिला साक्षरता दर सबसे कम पाई जाती है बिहार में और ये है इकतालीस पॉइंट छः आठ प्रतिशत। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। और लिंगानुपात की अगर हम बात करें तो लिंगानुपात बिहार की आठ सौ सॉरी नौ सौ अठारह है। और अगर सर्वाधिक लिंगानुपात वाला ज़िला की बात करें तो ये गोपालगंज है और यहाँ पर दस सौ इक्कीस की लिंगानुपात है। और न्यूनतम लिंगानुपात वाला ज़िला की अगर हम बात करें तो ये मुंगेर है और यहाँ जो संख्या है आठ सौ छिहत्तर है। और शिशु लिंगानुपात की अगर बात करें जो ज़ीरो से छः वर्ष के बच्चे होते हैं उनके बारे में, तो ये नौ सौ पैंतीस है। और सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला ज़िला अगर बात करें तो ये किशनगंज है, यहाँ नौ सौ इकहत्तर है, जो राज्य की एवरेज से भी ज़्यादा है। और न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला ज़िला की अगर हम बात करें तो ये नौ सौ चार है, जो कि बहुत कम है। आगे है सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला ज़िला कौन सा है, मतलब ऐसा कौन सा ज़िला है जहाँ पे नगरीय जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, नगरों में रहने वाली जो जनसंख्या है वो सबसे ज़्यादा है, तो ये पटना है। और यहाँ जो जनसंख्या है वह है पच्चीस लाख चौदह हज़ार पाँच सौ नब्बे। वहीं न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला ज़िला की अगर बात करें कि मतलब ऐसा कौन सा ज़िला है जिसमें नगरीकरण कम हुआ है या फिर नगर में जो रहने वाले लोग हैं वो कम हैं, तो ये शिवहर ज़िला है और इसकी जो संख्या है वो अट्ठाईस हज़ार एक सौ सोलह है मात्र। और कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत की अगर बात करें कि बिहार में जो टोटल जनसंख्या है उसमें कितने प्रतिशत लोग गाँवों में रहते हैं, तो ये है लगभग अट्ठासी पॉइंट सात आठ प्रतिशत। अगर आप हंड्रेड परसेंट मान लें है ना जनसंख्या को, तो उसमें अट्ठासी पॉइंट सात एक प्रतिशत मान लीजिए नवासी परसेंट है ना, तो गाँव में रहती है, यानी कि लोग बिहार में ज़्यादातर लोग गाँव में रह रहते हैं। और अगर हम बात करें कि कुल नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत क्या है बिहार में, कितने लोग हैं, कितने प्रतिशत लोग हैं जो नगरों में रहते हैं, तो ये मात्र ग्यारह पॉइंट दो नौ प्रतिशत हैं, यानी कि वहाँ नगरों में बहुत कम लोग रहते हैं। ग्रामीण जनसंख्या ज़्यादा है, नगरीय जनसंख्या कम है। और सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत जो है वो पटना में है और ये प्रतिशत में तिरालीस पॉइंट शून्य सात प्रतिशत है। अगला है न्यूनतम नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत, मतलब ऐसा कौन सा कौन सा ज़िला है जिसमें सबसे प्रतिशत की अगर हम बात करें तो नगरीय जनसंख्या बहुत न्यूनतम है, तो ये समस्तीपुर ज़िला है। और यहाँ जो जनसंख्या का प्रतिशत है, नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत, ये मात्र तीन पॉइंट चार सात प्रतिशत है। ठीक है, देख सकते हैं बहुत कम है।
और कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति जो शेड्यूल्ड कास्ट होते हैं उनकी, उनका प्रतिशत क्या है, है ना। टोटल जो बिहार की जनसंख्या है उसमें कितना अनुसूचित जाति के लोग रहते हैं, तो ये टोटल 15.9% है, मान लीजिए मोटा माटी 16% है। और सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला ज़िला कौन सा है, मतलब बिहार का कौन सा ज़िला है जहाँ पे जो अनुसूचित जाति के लोग हैं वो जनसंख्या उनका सबसे ज़्यादा है, तो ये गया ज़िला है जहाँ सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति के लोग रहते हैं। और इनकी संख्या की अगर हम बात करें तेरह लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ इक्यावन है। वहीं सर्वाधिक अनुसूचित जनसंख्या जनजा सॉरी जो सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत वाला ज़िला की अगर बात करें, अभी हमने संख्या की बात की, अब हम प्रतिशत में बात कर लेते हैं, वो भी गया ही है कि जो सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या जो है वो प्रतिशत रूप में भी गया में ही सबसे ज़्यादा है। और इसकी प्रतिशत की बात करें तो ये तीस पॉइंट तीन नौ प्रतिशत है। इसी में नेक्स्ट है न्यूनतम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला ज़िला कौन सा है, मतलब ऐसा कौन सा ज़िला है जहाँ पे एस सीज जो होते हैं, जो शेड्यूल्ड कास्ट होते हैं, वो सबसे कम संख्या में है, तो ये शिवहर ज़िला है और इनकी संख्या छियानवे हज़ार छः सौ पचपन है। ठीक है, जो अधिक वाला था उसमें हमने तेरह लाख देखा है गया में, और जो सबसे न्यूनतम वाला है उसमें मात्र छियानवे हज़ार है, छः सौ पचपन। और आगे देखें न्यूनतम अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत वाला ज़िला, मतलब ऐसा कौन सा ज़िला है जहाँ पे अगर हम अनुसूचित जातियों की प्रतिशत की बात करें तो वो सबसे कम है, तो ये किशनगंज ज़िला है और यहाँ इनका प्रतिशत है छः पॉइंट छः नौ नाइन सॉरी छः पॉइंट छः छः नौ प्रतिशत। और कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की बात करें, हमने शेड्यूल्ड कास्ट की बात कर ली, अब हम शेड्यूल्ड ट्राइब की बात कर लेते हैं, जो ट्राइब लोग होते हैं उनके बारे में। तो कुल जनसंख्या जो बिहार की है उसमें अनुसूचित जनजातियों की जनजातियों की संख्या कितनी है, मात्र एक पॉइंट तीन प्रतिशत, यानी कि जो बिहार में शेड्यूल्ड ट्राइब जो ट्राइब्स होते हैं वो बहुत कम हैं। और सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला ज़िला कौन सा है, तो ये पश्चिमी चंपारण है। और बिहार की यानी कि बिहार का जो पश्चिमी चंपारण ज़िला है वहाँ पे सबसे ज़्यादा शेड्यूल्ड ट्राइब लोग रहते हैं। और इसके विपरीत अगर हम बात करें न्यूनतम अनुसूचित जन जनजाति जनसंख्या वाला ज़िला कौन सा है, तो ये शिवहर है और इनकी संख्या मात्र तीन सौ अठारह है। और सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाला ज़िला की बात करें, अब अगर हम प्रतिशत में बात करें कि किस ज़िले में ट्राइब्स की, शेड्यूल्ड ट्राइब्स की प्रतिशत में ये लोग ज़्यादा हैं। तो ये है, ये भी है पश्चिमी चंपारण और इनका जो प्रतिशत है छः पॉइंट तीन पाँच प्रतिशत है। और न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाले ज़िले की अगर हम बात करें तो इसमें टोटल तीन है, औरंगाबाद, खगड़िया और समस्तीपुर। तो ये तीनों ज़िले में, इन तीनों ज़िलों में जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं उनकी संख्या सबसे कम है प्रतिशत में। और नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, हमने यहाँ तक राज्य की जनसंख्या कंप्लीट कर ली और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा राज्य राज्य की प्रशासन, यानी कि बिहार राज्य की प्रशासन कैसी है, वहाँ किस तरह से सरकार और जो सरकारी सरकार और प्रशासन काम करती है उसके बारे में है। तो देखते हैं प्रमंडल या कमिश्नरियों की संख्या की अगर हम बात करें तो टोटल नौ है और ये हैं कोशी, दरभंगा, सारण, भागलपुर, पटना, तिरहुत, मुंगेर, मगध और पूर्णिया। और इसी तरह ज़िलों की अगर बात कर ले कि बिहार में कुल कितने ज़िले हैं तो बिहार में ज़िलों की संख्या टोटल अड़तीस है। और अनुमंडलों की संख्या की बात करें तो अनुमंडलों की संख्या एक सौ एक है। अब देख लेते हैं प्रखंडों की संख्या, तो प्रखंडों की संख्या है तीन पाँच सौ चौंतीस। और पंचायतों की संख्या की बात करें तो पंचायतों की संख्या आठ हज़ार चार सौ छः है। पुलिस स्टेशनों या थाना जो होता है उनकी संख्या की अगर हम बात करें तो ये कुल आठ सौ तिरपन है। ओके, आगे देखते हैं राजस्व ग्रामों की संख्या। तो राजस्व ग्रामों की संख्या है पैंतालीस हज़ार एक सौ तीन। और लोकसभा सदस्यों की संख्या की बात करें कि बिहार में लोकसभा सदस्य की संख्या कितनी है तो टोटल चालीस है। वहीं राज्यसभा सदस्यों की संख्या की बात करें तो सोलह है। याद रखिएगा विधान लोकसभा सदस्यों की संख्या अधिक होती है और राज्यसभा सदस्यों की संख्या कम होती है। लोकसभा के जो सदस्य होते हैं वो लोक को रिप्रेजेंट करते हैं संसद में, और राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो स्टेट को यानी कि हमारे बिहार राज्य को संसद में रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, इसी में आगे है लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या। बिहार के जो अनुसूचित जाति हैं उनके लिए, एक सेकेंड, लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए जो आरक्षित सीटों की संख्या है वो कुल छः है। वहीं विधानमंडल, बिहार की जो विधानमंडल है जो नियम बनाने का काम करती है, वहाँ वो द्विसदनी है। द्विसदनी यानी कि एक उच्च सदन है, एक निम्न सदन है। उच्च सदन को विधान परिषद कहते हैं और जो निम्न परिषद, निम्न सदन है उसको विधानसभा कहते हैं।
ओके, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट है विधानसभा सदस्यों की संख्या। अगर हम बात करें कि बिहार में विधानसभा सदस्यों की टोटल संख्या कितनी है, तो ये है दो सौ तिरालीस। इसी तरह बात करें कि विधान परिषद जो उच्च सदन है, विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है, तो पचहत्तर है। ये भी ध्यान रखिएगा कि विधानसभा सदस्यों की संख्या अधिक होती है और विधान परिषद के जो सदस्य होते हैं, परिषद के जो सदस्य, विधानसभा परि माफ़ कीजिएगा, विधान परिषद के सदस्यों की संख्या कम होती है। और विधानसभा के जो सदस्य होते हैं वो डायरेक्टली इलेक्शन के द्वारा चुने जाते हैं और जो विधान परिषद के लोग होते हैं वो इनडायरेक्टली चुने जाते हैं, उनका इलेक्शन थोड़ा अलग तरीके से होता है और वो डायरेक्टली नहीं चुने जाते हैं। और राज्य गीत की अगर हम बात करें कि बिहार का राज्य गीत क्या है, तो ये है मेरे भारत के कंठहार तुझको शत शत वंदन बिहार। और राज्य राज्य प्रार्थना की अगर बात करें कि राज्य की स्टेट मतलब बिहार राज्य की राज्य प्रार्थना क्या है, ये है मेरे रफ्तार पे सूरज की, मेरे रफ्तार पे सूरज की किरणें राज करे। और लोक नृत्य की अगर हम बात करें कि बिहार की लोक नृत्य क्या है, तो एक है, एक तो है कठघोड़वा, उसके बाद है छाऊ नृत्य, लौंडा नाच, धोबिया नाच, झिझिया नाच, झरनी, कर्मा, डोमकच। और नेक्स्ट है प्रमुख वन प्रकार, यानी कि बिहार में जो जितने वन होते हैं, पेड़ पौधे जो बड़े बड़े होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं। तो बिहार के जो वन हैं वो पर्णपाती होते हैं, यानी कि एक सीज़न में ये अपने पत्ते गिरा देते हैं। तो ये था हमारा टोटल बिहार का सामान्य परिचय, Bihar GS था। आज हमने देखा कि Bihar GS का सिलेबस देखा इस वीडियो में और बिहार का सामान्य परिचय हमने इस वीडियो में कंप्लीट कर लिया है। और नेक्स्ट वीडियो जो आएगा हमारा नेक्स्ट पार्ट इसका, ये तो फर्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट में हम कवर करेंगे बिहार का भौगोलिक परिचय या भूगोल के बारे में। फिर उसके नेक्स्ट जो वीडियो आएगा थर्ड पार्ट में हम भारत का राजनीतिक, सॉरी बिहार का राजनीतिक परिचय के बारे में हम बात करेंगे। इसी तरह जितना भी हमने सिलेबस बताया है Bihar GS का, उन सभी को हम कंप्लीट करेंगे वन बाय वन। तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा और हम कोशिश करेंगे कि आपकी तैयारी को हम और बेहतर बनाएं। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, Study Circle के साथ जुड़े रहिए और मेहनत करते रहिए। और हम उम्मीद करते हैं कि आप इस एग्ज़ाम में ज़रूर सफल होंगे। Thank you so much और जय हिंद, जय भारत।